यह देखें आप 480 टेक्टर, डेकोडेटेट टेक्टर है, छत्री लगी हुई है टेक्टर में, सीशा लगा हुआ है, तायरों की आगे आप देखें तो बिल्कुल नए टायर है, नए रेडिटर है और कम्प्लीट इंजन करवाया हुआ है, पीछे के टायर आप देख सकते है गोड है, टायरों का खर्चा जरूर हो सकता है, नमस्कार किसान भाईयो, स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल फार्मिंग जोन में, तो किसान भाईयो, आज मैं आपके लिए फिर लेके आया हूँ, एक नई वीडियो पुराने टेक्टरों की, क्या पुराने टेक्ट की कंडिशन होगी, क्या टायरों की कंडिशन होगी, और टेक्टर कैसा होगा, यही सारी बाते में आपको वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, यह देख रहे हैं, आज जीरो टू ई, आईशर 485, इसके बारे में बताएं रवि और नमबर है, साड़े 4 लाग, लास्ट है या इसमें कुछ उपर नीचे हो सकता है, 5000 डिसकांट दे देंगे, तो आप देख सकते हैं, किसान बाईयो टेक्टर देखकर ही लें, आप चार तरफ से टेक्टर की कंडिशन देख सकते हैं, टेक्टर काफी बढ़िया है, खाने वाले हैं, 485, इसके बारे में बताई रविंदर जी है, 485, नमबर कहां काई है, अलूर नमबर है, अलूर नमबर है, 2015 मोडल है, आपने डलवाए है, डले हुए है, आपने डलवाए, कितने परसंट इंजन होगा इसका, इसका 50 प्लस, यानि के बढ़िया है, अभी को बिल्कुल टायर नए हैं, और आगे के टायरों में भी कोई खचा नहीं है, और ना पीछे के टायरों में छत्री लगी हुए है, और आगे सीसा लगा हुआ है, तो किसान भाई ओ, आप देख रहे है, डेकोरेटेट किया हुआ है, ट्रैक्टर में कहीं कोई कमी नहीं है, जो भी किसान लेके जाएगा खूब चलाएगा खूब कमाएगा इससे मौडल कौन सा यह 15 15 कीमत क्या है इसकी इसकी है तीन लाक असी अजार रूपे में किसान भाई यह टेक्टर आपको मिलता है ऐसी कंडिशन का टेक्टर आपको इतने में निमिलता फुल टायर में 380,000 रूप किसान भाई ने चत्री भी लगाई हुई है उपर इसमें सीसा भी लगावे हुआ लेकिन सीसा टूटा हुआ है तो कीमत क्या है यह आप देख रहे हैं यह मैसी 1035 है अपा यहां हर्यान द मोडल 26 है और और अच्या निग वेस्ता में हैं इंजन गेर लिफ्ट विल्कुल ठीक है जे कीमत क्या है इसकी 1,90,000 रुपए टेक्टर री पैंट है या ओरिजिनल पैंट है इसके साथ री पैंट है तो किसान भाई हो आप देख रहें 1,90,000 रुपए में 6 मोडल 1035 आपको मिलने वाला है तो जो भी किसान भाई अगर इंट वैसे पपड़ी उपड़ी हटी हुई है मोडल कौन सा ये 2009 मोडल जुन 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 नंबर आगे पीछे के जो टायर है यह ओरिजिनल में है औरिजिनल में है जे आरसी में कोई दिक्कत नहीं है कीमत क्या है इसकी 2,60,000 तो किसान भाई हो 2,60,000 रुपए में ये टेक आपको पसंद है तो आप जरूर यहां पर आके संपर कर सकते हैं रविंदर जी से इनके नंबर आपको मिली जाएंगे डिसकर्शन में उसके बाद में दूसरा टेक्टर हम आपको दिखाने वाले हैं आप देख रहे हैं यह 735 स्वराज और टेक्टर वैसे ओल्ड मोडल है लेकिन साफ शूतरी कंडिशन का है RC रिन्यूवल है और चिप वाली RC है काड़ वाली RC है 3 सिलेंडर टेक्टर है बडिया कंडिशन है मोडल कौन सा हैं Doras 13 bon doen के सार से कंडिशन बहुत बढ़िया किह हो आप देख सकते हैं टायरों की चंडिशन आप देख सकते हैं आगे की इतने परसंट है 15-20 परसंट है पीछे के टायर आप देख सकते 15-20 परसंट है कलर साफ है आगे आप देख सकते हैं जैनुवन कलर है और आगे बंफर लगा हुआ है आर जी रू टू यानि के अलवर का इनमबर है यह अलवर का नमबर है मॉडल 2003 कीमत क्या है इसकी एक लाख प प्राइज नहीं है फिर भी बहुत अच्छा टैक्टर है जो भी किसान लेके जाएगा खूब चलाएगा उसके बाद में हम आपको दिखाते हैं और टैक्टर इसके बाद में आप देख सकते हैं यह वाला टैक्टर 380 दर्षन आउटो मोबाइल का इसमें लगा हुआ है चत्री और कौन सा मोडल है यह 2014 नए टायर है 2014 नए टायर उपर है यह 2014 मोडल 14 के टायर है आप देख सकते हैं पीछे के नया रेडिटर है और मरगाट भी नए है और आगे के टायर तो गोली नजर आ रहे हैं मोडल कौन सा है 14 कीमत क्या है 380,000 रुपे में किसान बाइयो यह टैक्टर आपको मिलता है और नमबर कहा का अलवर का यह राजिस्तान का नमबर है तो काफी अच्छा टैक्टर है यह भी जो भी किसान इसको लेके जाएगा वो भी खूब काम करेगा खूब पसंद आएगा इसके बाद में हम आपको एक और दिखाने वाले 308 यह भी है सर 308 यह आप देख रहें 30 मोडल टायरों की कंडिशन क्या कितने परसेंट होंगे टायर अगले टेर 80 परसेंट पिछले 14 के टायर है चालीफ परसेंट आयरें सेलफिश आट एक्टर साफ साफ सुत्रा कलरे वैस इसका जो मारका है वो भी 13 की है और सी बी 13 की है बिल्कुल लोन हो जाएगा इस पर हमोजाएगा शॉर्म हो जाएगा को और टेक्टर दिखाते हैं आप आईए आप देख रहे हैं यह आईसर 312 इस ऐसा टेक्टर आप लोगों को बहुत कम मिलता है इसकी डिमांड भी जाता रहती है सुपधी डिए टेक्टर है यह 312 को पसंद करते हैं बहुती कम टेक्टर मिलता है किसान बाईयों को काफी पसंद आता है टायर कितने परसंट होंगे रविंदर जी इसके 40% रिमांड में रिमांड में टायर है इसके 40% में आप देख रहे हैं इसमें वह भी लगा हुआ है आप बंपर भी लगा हुआ आगे ने लगवा रखा है और काफी बडिया टेक्टर रहे कहीं कुई कमी नहीं किसी भी तरीके की कलर के इसाब से बहुत बडिया चुन चाहा है 2002 2002 model के हिसाब से color भी बढ़िया है ट्रका और वैसे कोई काम तो नहीं है lift pump वगेरा में कोई काम नहीं है किसान लेके जाएगा कोई खर्चा नहीं किसी भी तरीके का आप देख रहे हैं छत्री नहीं है ट्रमें बाकी साफ सुत्रा है ट्रमें कहीं कोई कमी नहीं है तो इसकी नमबर कहां के हैं अलवर नमबर है और इसकी कीमत क्या रखिए रविंदर जी एक पच्छी सजार यह टैक्टर में सीशा लगा हुआ है तायरों की आगे आप देखे तो बिल्कुल नए टायर है नए रेडिटर है और कंप्लीट इंजन करवाया हुआ है पीछे के टायर आप देख सकते हैं गोड है टायरों का खर्चा जरूर हो सकता है सीट वगेरा भी आपको सही करवानी पड़ जाया किसान भाई व बाकी टैक्टर में मुझे कहीं कोई कमी नजर नहीं आ रही है नीले कलर का टैक्टर है और काफी किसानों को पसंद आता है यह 480 काफी माइलेज वगेरा में भी काफी बढ़ीया टैक्टर है तो रविंदर जी से पूछेंगे रविंदर जी नं प्रविंदर जी से किसान बाइओ के लिए क्या कीमत रख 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 यह इसकी दो लाक नब्बे हजार रुपए में यह टैक्टर मिलता है किसान बाइओ आपको तेरा मोडल जो की बहुत बढ़ी आ किसान लेगा खूब चलाएगा आपने हमारे किसानों को यह जानकारी दी और पुराने टैक्टरों के बारे में और अगर यहां से लेके जायता है टैक्टर तो आप जरूर उनको दीजिएगा रीजनेबल क्राइज पर तो किसान बाइओ उमीद करता हूं यह वीडियो आप ल जे जवा, जे किसान, जे हिंदुस्तान